Hello everyone, welcome to rpscstudyhub. Ras Mains question answer की सीरीज़ में आज हम बात करेंगे सीरीज़ 80 के बारे में, जिसमें हम 15 वर्ड्स यानी 2 मार्कर प्रश्नों के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी अपन ने काफ़ी प्रश्न उनके अच्छे अच्छे उत्तरों सहित डिस्कस किया है, तो आप सीरीज़ जो है वो जाके देख सकते हैं। पहला प्रश्न है मैट्रिक्स संगठन। थोड़ा आज गले में प्रॉब्लम है, इसीलिए मैं कल वीडियो अपलोड नहीं कर पाई थी। कल तो गला बिल्कुल एकदम जाम था मेरा, आज थोड़ा ठीक है तो मैं रिकॉर्डिंग कर पा रही हूँ। पहला प्रश्न है मैट्रिक्स संगठन। पद सोपान व्यवस्था के विपरीत ऐसा संगठन जिसमें उच्चस्थ अधीनस्थ संबंधों में लचीलापन पाया जाता है। पद सोपान व्यवस्था के विपरीत ऐसा संगठन होता है जिसमें उच्चस्थ और अधीनस्थ संबंधों में क्या पाया जाता है? लचीलापन। उसी को हम क्या बोलेंगे? मैट्रिक्स संगठन। संगठन मैट्रिक्स संगठन क्या है? पद सोपान व्यवस्था के बिल्कुल विपरीत है, जिसमें उच्चस्थ अधीनस्थ संबंधों में लचीलापन पाया जाता है, जबकि पद सोपान में क्या देखा जाता है? थोड़ा कठोरतापन देखा जाता है। इसमें आदेश की एकता की जगह एक अधीनस्थ कई उच्च उच्च अधिकारियों से निर्देश प्राप्त करता है। इसमें टीम भावना पर बल दिया जाता है। इसमें आदेश की एकता की जगह क्या होता है कि अधीनस्थ जो होता है वो कई उच्च अधिकारियों से, बल्कि एक से नहीं बल्कि क्या होता है, कई उच्च अधिकारियों से निर्देश प्राप्त करता है। अगर हम बात करें कि एक अधीनस्थ को क्या करते हैं, बहुत सारे उच्च अधिकारी निर्देश देते हैं। और इसमें टीम स्पिरिट, टीम भावना पर बल दिया जाता है कि हम टीम से काम करें। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, नियंत्रण के क्षेत्र के संदर्भ में ग्रेकुनास के विचार लिखिए। नियंत्रण का क्षेत्र बताना है, वो भी स्पेशली ग्रेकुनास के अकॉर्डिंग बताना है। 15 वर्ड्स। जब भी ग्रेकुनास की बात हो तो आपको ध्यान रखना है कि फॉर्मूला जरूर लिखना है। अगर नियंत्रण का क्षेत्र और ग्रेकुनास पूछा जाए तो इसका फॉर्मूला जरूर लिखकर आना है। देखते हैं उत्तर कैसा है। ग्रेकुनास के अनुसार अधीनस्थों की संख्या में गणितीय दर से वृद्धि होने पर उनके मध्य संबंधों में गुणोत्तर दर से वृद्धि होती है। अर्थात हम बोले कि ग्रेकुनास के अनुसार अगर अधीनस्थों की संख्या में गणितीय दर से वृद्धि होगी तो उनके मध्य संबंधों में कैसी होगी? गुणोत्तर दर से वृद्धि होगी। फॉर्मूला देख लेते हैं। ग्रेकुनास के अनुसार आदर्श अधीनस्थों की संख्या कितनी है? 5। यानी ग्रेकुनास बोलते हैं कि उनके अनुसार आदर्श अधीनस्थ कितने होने चाहिए? 5 होने चाहिए। ग्रेकुनास के अनुसार कुल संबंधों की संख्या n two n by two plus n minus one, यानी ये इसका फॉर्मूला है, तो ये आपको जरूर लिख के आना है। इसके इस, इस फॉर्मूले से हम कुल संबंधों की संख्या निकाल सकते हैं, जबकि अधीनस्थों की संख्या कितनी होनी चाहिए? 5, और संबंधों की संख्या टू, सॉरी एन ब्रैकेट में two n by two plus n minus one.
फिर नेक्स्ट है लोक सेवा में गैर पक्षधरता का महत्व। लोक सेवा में गैर पक्षधरता का महत्व क्या है देख लेते हैं। गैर पक्षधरता लोक सेवकों को राजनीतिक दृष्टिकोण से प्रभावित हुए बिना कार्य करने हेतु प्रोत्साहित करती है। गैर पक्षधरता क्या करती है? लोक सेवकों को राजनीतिक दृष्टिकोण से प्रभावित नहीं होने देती, ठीक है, तो प्रभावित हुए बिना वो क्या करते हैं? कार्य करने हेतु प्रेरित होते हैं। लोक सेवक सत्ताधारी सरकार की नीतियों व कार्यक्रमों को पूर्ण मनोयोग से क्रियान्वित कर सकता है। लोक सेवक क्या करता है? जब गैर पक्षधरता धरता का समावेश करता है तो सत्ताधारी सरकार की नीति और कार्यक्रमों से कार्यक्रमों को पूर्ण मनोयोग से क्रियान्वित करता है, ठीक है। राजनेताओं व विधायिकाओं को राजनीतिक पूर्वाग्रहों से रहित होकर उचित सलाह प्रदान करता है। राजनेता और विधायकों को क्या करता है? ये राजनीतिक पूर्वाग्रह से ग्रसित नहीं होता, ठीक है, उससे रहित होकर उचित सलाह देता है। यानी टोटली हम देखें तो क्या है, बिना कोई प्रभाव हुए हुए कार्य को प्रोत्साहन देना, सरकार की नीति और कार्यक्रमों को पूर्ण मनोयोग से क्रियान्वित करना और राजनीतिक पूर्वाग्रहों से ग्रसित नहीं होना। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा परमादेश रिट। परमादेश रिट 15 वर्ड्स में उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत और उच्च न्यायालय 226 के तहत, दो है इसमें कि उच्चतम न्यायालय की तो शक्ति है 32 के तहत, जबकि उच्च न्यायालय की 226 के तहत। इस तरह ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं। को प्राप्त रिट अधिकार, इसके तहत न्यायालय किसी लोक प्राधिकारी को अपना उत्तरदायित्व निर्वहन हेतु बाध्यकारी आदेश प्रदान करते हैं। इसमें क्या होता है कि न्यायालय क्या करता है, किसी भी लोक प्राधिकारी को अपना उत्तरदायित्व कि आपका उत्तरदायित्व है उसका निर्वहन करिए, ऐसा आदेश जो है वो बाध्यकारी रूप से लागू किया जा सकता है कि आपका जो भी उत्तरदायित्व है आप उसका पूर्ण मनोयोग से क्या करें, निर्वहन करें। इसके तहत न्यायालय सार्वजनिक जितने भी निकाय है, सार्वजनिक कर्मचारी है, निगम है, संस्था है, कर, उनके कर्तव्य के कानून के अनुसार पालन करने हेतु आदेश दे सकते हैं, ठीक है। उनको क्या किया जाता है, कोई भी सार्वजनिक निकाय हो गया, कर्मचारी हो गया, निगम हो गई, संस्था हो गई, यहाँ पे संख्या नहीं संस्था को कर्तव्यों के कानून के अनुसार पालन करने हेतु आदेश देता है। जो आदेश कैसा होता है, बाध्यकारी। नेक्स्ट प्रश्न, सत्ता की स्वीकृति की विचारधारा। सत्ता की स्वीकृति की विचारधारा क्या है? चेस्टर बर्नार्ड द्वारा दी गई थी प्रतिपादित विचारधारा, जिसके अनुसार सत्ता अधीनस्थों की स्वीकृति पर निर्भर करती है। कि सत्ता किस पर निर्भर करती है कि अधीनस्थ जो है वो किस आधार पर स्वीकृति करते हैं। कोई भी उच्चस्थ है वो अपने अधीनस्थ को आदेश देता है तो अधीनस्थ की स्वीकृति कैसी है, ठीक है, अधीनस्थ स्वीकृत करता है या नहीं करता, इस पर निर्भर करता है। इसके लिए भी चार शर्तें जो है वो दी गई है सत्ता की स्वीकृति के लिए बर्नार्ड के द्वारा। पहला है अधीनस्थ आदेश को समझता है। अगर अधीनस्थ जो है जो आदेश दिया गया है उसको समझता है तो भी ठीक है। फिर है आदेश अधीनस्थ के हितों के विपरीत ना हो। आदेश जो है वो अधीनस्थों के हितों के विपरीत भी नहीं होना चाहिए।
आदेश संगठन के उद्देश्यों के विपरीत भी नहीं होना चाहिए। अधीनस्थ मानसिक व शारीरिक रूप से सक्षम होना चाहिए। दोबारा देख लेते हैं कि एक तो होना चाहिए कि अधीनस्थ आदेश को समझता हो, आदेश जो है वो अधीनस्थ के हित के विपरीत ना हो। अगर हित के विपरीत होगा तो हो सकता है कि अधीनस्थ उसको स्वीकार ना करे। आदेश संगठन के उद्देश्य जो हैं, जो निर्धारित उद्देश्य किए गए हैं उसके अकॉर्डिंग हो। अगर उसके अकॉर्डिंग नहीं होंगे, विपरीत होंगे, तो भी वो अस्वीकृति वहाँ पर हो सकती है। अधीनस्थ मानसिक और शारीरिक रूप से क्या होना चाहिए, सक्षम होना चाहिए। मेंटली और फिजिकली दोनों रूप से वो क्या होना चाहिए, कैपेबल होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए, तभी जो है अधीनस्थ आदेश को स्वीकृति देगा। ओके, नेक्स्ट है राजस्थान जन सुनवाई का अधिकार अधिनियम 2012 से बाहर रखे गए संस्थाएं और क्षेत्र। प्रश्न से समझिए, प्रश्न को आप जरूर समझिए कि 2012 में बाहर रखे गए संस्थाएं व क्षेत्र क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला आ जाता है राज्यपाल का कार्यालय, मुख्यमंत्री कार्यालय सीएमओ, फिर है विधानसभा, इनको बाहर रखा गया है, फिर है उच्च न्यायालय व अधीनस्थ न्यायालय, आरटीआई एक्ट में शामिल विषय, आरटीआई एक्ट में जितने भी विषय शामिल किए गए हैं वो हो गए, केंद्र व राज्य के आयोग जैसे कि आरपीएससी, इन सभी को जो है वो राजस्थान जन सुनवाई अधिकार अधिनियम 2012 है उससे बाहर रखा गया है। राज्यपाल कार्यालय, सीएमओ, विधानसभा, उच्च न्यायालय व अधीनस्थ न्यायालय, आरटीआई एक्ट में शामिल विषय, केंद्र व राज्य के आयोग जैसे कि आरपीएससी हो गई। तो आज की सीरीज में हमने 15 वर्ड्स यानी 2 मार्कर प्रश्नों को देखा। नेक्स्ट सीरीज में हम 50 वर्ड्स यानी 50 शब्दों के लोक प्रशासन के प्रश्नों को ही देखेंगे। अभी लोक प्रशासन के प्रश्नों की सीरीज को ही अपन कंटिन्यू करते हैं, फिर अदर सब्जेक्ट की भी हम शुरू करेंगे। Okay, so thank you for watching this video.